हेलो एवरीवन, आज Cook With Kitchen में बनने जा रहा है आलू और beans की बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट सब्ज़ी। इसे बनाना भी आसान है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसे आप मेहमान आए तो इसे बनाकर आप झटपट से बनाकर इसे परोस सकते हैं और जब इसे मेहमान खाएंगे तो आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाएंगे। तो इसको बनाने के लिए हमने beans लिए हैं। beans को हमने देखिए बारीक काट लिया है छोटे-छोटे टुकड़ों में। प्याज लिया है और एक हमने टमाटर लिया है। ज़्यादा कुछ लेने की हमें ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे देखिए हरी मिर्च को भी हमने बारीक काट लिया है, आलू को भी हमने टुकड़ों में काट लिया है। तो इसको बनाने के लिए ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी। जो भी आपके घर में चीज़ें हैं बस हम उन्हीं चीज़ों से इसको बनाएंगे। तो कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तेल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें अपने ये beans डालकर इसको कर लेते हैं फ्राई। इसमें कुछ हमने एक दो हरी मिर्च को भी इसमें ये देखिए डाल दिया था, इसी में नीचे रह गई थी तो हम इसको निकाल लेते हैं। चाहे आप इसको फ्राई कर लीजिए। मिर्च फ्राई की हुई भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे देखिए इसको हमें चलाते हुए दो मिनट हो चुके हैं और इसने देखिए काफ़ी हद तक कलर चेंज हो चुका है। और अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि हमें इस सब्ज़ी के साथ भी पकाना है। तो हम इसको फ्राई करके निकाल लिया है। अब हम डाल देंगे कटा हुआ प्याज। कटे हुए प्याज डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च। ये देखिए दो छोटी लाल मिर्च, दो हमने तेज पत्ता लिया है, एक चुटकी हम हींग लेंगे और आठ दस दाने हम लेंगे काली मिर्च के। और अब हम इसे चलाते हुए भून लेंगे। तो इसमें थोड़े से गरम मसालों का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे देखिए हम इसको चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसको भून लेना है, जब ये सुनहरा पिंक कलर का हो जाए। तो इसको भूनते हुए देखिए यहाँ पे हमें तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देते हैं। ये देखिए हरी मिर्च को भी हम डालकर इसको चला लेते हैं। और यहाँ पे अगर आप प्याज खाना नहीं पसंद करते तो इसकी जगह पे आप जीरा ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे प्याज सुनहरा पिंक कलर का हो चुका है। अब हम इसमें कटा हुआ अपना आलू डाल देते हैं।
तो यहाँ पे देखिए हमने आलू को भी डाल दिया है। आलू को चलाते हुए हम इसको मिक्स कर लेते हैं। अगर आप लोगों को अब तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही नई नई वीडियो लेकर आती रहूँगी। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको चला लेना है कि हमारे आलू भी अच्छे से भून जाए। और अब हम इसे ढक देते हैं कि हमारा आलू ऊपर से भी सॉफ्ट हो जाए और नीचे से भी सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको एक से दो मिनट हो चुके थे। अब हम इन्हें ढक्कन उतार कर चला लेते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कटा हुआ टमाटर। टमाटर डालने के बाद हम इसको थोड़ा चला लेते हैं कि हमारे टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए और जो हमने beans को फ्राई किया हुआ था उसको भी हम डाल के मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। हम वही मसाले यूज़ करेंगे जो हर घर, हर एक घर में मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने डाल दिया है नमक, स्वाद के अनुसार आप नमक डालें, हल्दी पाउडर डालें। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच के करीब हमने इसमें डाला है धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और ये थोड़ा सा मैंने डाला है घर का बना हुआ मसाला। इससे इसकी सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। आप इसकी जगह थोड़ा सा गरम मसाला यूज़ कर सकते हैं। घर पे कैसे मसाला बनाया जाता है उसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ जल्दी ही शेयर करूँगी। तो इसको चलाते हुए हमें करीब दो से तीन मिनट हो चुके हैं। मसाले हमने अच्छे से डाल दिए हैं परफेक्ट तरीके से और अब हम इसको थोड़ा पका लेते हैं। तो अब हम इसे डालकर पका लेते हैं पाँच से दस मिनट। अब यहाँ पे देखिए हमारी सब्ज़ी देखिए पक चुकी है। अब हम इसमें ऊपर से धनिया ऐड कर देते हैं और इसको निकाल लेते हैं एक बर्तन में। ये देखिए तो यहाँ पे देखिए अब ऊपर से हम गार्निश के लिए धनिया के हरे पत्ते ऐड कर देते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारी सब्ज़ी हो चुकी है परफेक्ट तरीके से पक चुकी है। और इसे आप नान के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, चपाती के साथ खाएं या पराठा या पूरी के साथ खाएं, ये सब के साथ अच्छी लगती है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। इससे ये होगा जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँच जाएगी। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.